हेलो फ्रेंड्स, आप सभी को हमारे YouTube channel electrical skill siwan में स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं डीओएल कंट्रोल diagram बनाना सीखेंगे। तो ये देखिए हमारा डीओएल कंट्रोल diagram बनाना सीखेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, आज हम डीओएल कंट्रोल diagram बनाना शुरू कर रहे हैं। तब तक आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन घंटी को दबा दीजिए ताकि आने वाली हमारी अगली वीडियो आपको मिलती रहे। तो चलिए फ्रेंड्स, पहले जान लेते हैं कि हमको डीओएल कंट्रोल diagram बनाने के लिए हमको क्या क्या चाहिए। तो सबसे पहले चाहिए हमको टू पोल एमसीबी चाहिए हमारे को। उसके बाद हमको ओ ओ एल आर चाहिए। ओ एल आर यानी ओवरलोड रिले चाहिए। ओवरलोड रिले के बाद हमको चाहिए N C push button, N O push button. उसके बाद चाहिए हमको कॉन्टेक्टर चाहिए। कॉन्टेक्टर हमको डी ओ एल के लिए एक कॉन्टेक्टर चाहिए। कॉन्टेक्टर के बाद हम उसके बाद जो हमारा फ्लेक्सिबल जो वायर होगा वो चाहिए। उसके बाद से हमारा कंट्रोल diagram बन जाएगा। तो चलिए फ्रेंड्स, हम कंट्रोल diagram बनाना शुरू कर रहे हैं। देखिए सबसे पहले क्या है कि हमारा फेज, कोई भी आर वाई बी कहीं से भी हम एक फेज उठा लेंगे। फेज उठाने के बाद यहाँ पे सबसे पहले हम क्या लगाएंगे, एम सी बी लगाएंगे। एम सी बी लगा लिए, ये देखिए एम सी बी के बाद क्या लगता है हमारा, ओ एल आर लगता है। ये देखिए हमारा O L R overload relay ये हमारा लग गया। उसके आगे हम बढ़ेंगे, उसके बाद क्या लगाएंगे, हमारा एन सी पुश बटन रहता है। ये देखिए हमारा एन सी पुश बटन है। उसके बाद क्या होगा, हम आगे बढ़ेंगे तो हमारा एन ओ पुश बटन होता है। ये देखिए हमारा एन ओ पुश बटन होता है, N O push button. N O push button पे क्या होता है, ये देखिए हमारा एन ओ पुश बटन है। एन ओ पुश बटन पे क्या होता है, होल्डिंग पॉइंट एक रहता है हमारा। होल्डिंग पॉइंट के लिए हम कॉन्टेक्टर का एन ओ पॉइंट को एन ओ पॉइंट से हम कनेक्शन लेते हैं। ये देखिए हमारा कॉन्टेक्टर का एन ओ पॉइंट से हम यहाँ पे हमारा कॉन्टेक्टर का एन ओ पॉइंट का हम यूज करेंगे और ये हमारा हो जाएगा होल्डिंग पॉइंट, होल्डिंग पॉइंट। ठीक है फ्रेंड्स, ये हमारा होल्डिंग पॉइंट हो जाएगा। फिर इसके बाद आगे बढ़ेगा तो हमारा आ जाएगा मेन कॉन्टेक्टर। ये हमारा हो जाएगा मेन कॉन्टेक्टर और मेन कॉन्टेक्टर पे ये हमारा चला जाएगा होल्डिंग पॉइंट पे, ए वन टर्मिनल पे। ए वन टर्मिनल पे हमारा जाएगा कनेक्शन हो जाएगा। ये आपका हो गया ए वन टर्मिनल पे कनेक्शन हो जाएगा, जिससे कि हमारा जब भी हमारा मोटर को हम रन कमांड देंगे लोकल से या डीसीएस से, तो हमारा यहाँ क्या करेगा, कॉन्टेक्टर पिकअप कर जाएगा। पिकअप करने के बाद और यहाँ से देखिए फ्रेंड्स, हम इसमें न्यूट्रल सप्लाई देंगे। होल्डिंग के लिए हमको न्यूट्रल सप्लाई भी चाहिए, तो न्यूट्रल सप्लाई यहाँ से हम दे देंगे, जिससे क्या होगा कि हमारा हमारा कॉन्टेक्टर जब भी स्टार्ट करेंगे हम पिकअप करेगा और हमारा मोटर रन कमांड ले लेगा। तो ये हमारा D D O L control diagram है फ्रेंड्स। तो चलिए, अगर वीडियो का अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आने वाले वीडियो आपको मिलती रहे।